Hello everyone, आज हम इस वीडियो में पढ़ने वाले हैं Class 11th की जो आपकी बायोलॉजी बुक है उस बुक से chapter number 6 Anatomy of Flowering Plants। इस चैप्टर को हम जो है अच्छी तरह से करने वाले हैं कवर, तो वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा। तो हमने प्रीवियस वीडियोस तक जो है यहाँ तक जाइलम हमने कंप्लीट कर लिया था प्रीवियस वीडियोस में। प्रीवियस वीडियो में हमने किया था इस जो है टॉपिक को कंप्लीट जाइलम। अगर आपको वीडियोस देखनी है, वो वाली वीडियो देखनी है तो आप मेरे चैनल में जाके देख सकते हैं। और, और भी मैंने इस चैप्टर को जो उससे पहले सिंपल टिश्यूज़ भी कंप्लीट कराए हुए हैं, मेरिस्टेमेटिक टिश्यूज़, और आपको वीडियोस देखनी है तो आप मेरे चैनल में जाके देख सकते हैं। फिर और कोई चैप्टर की देखनी है 1 टू 5 तो देख लीजिएगा। अब आगे हम स्टार्ट करते हैं फ्लोएम। तो हमने जाइलम जो है अच्छी तरह से कर लिया था, हमने पढ़ा था कि जाइलम के बारे में जो है कंडक्टिंग टिश्यू है, किस चीज़ का कंडक्शन करना है, वाटर एंड मिनरल्स का करना है। हमने 4 टाइप्स पढ़े थे, tracheid vessel, xylem fibre, parenchyma, जिसमें कि पैरेन्काइमा, जाइलम पैरेन्काइमा होता है वो लिविंग होता है और सारे डेड होते हैं। तो हमने सब पढ़ा था, उसके फंक्शंस पढ़ेंगे डिटेल में। हमने जो है कम से कम 20 मिनट्स में उसको कंप्लीट किया था सिर्फ जाइलम को। तो अगर आप जो उस वीडियो को जाके जरूर देखिएगा जाइलम वाले को, अगर नहीं देखिए तो। फ्लोएम स्टार्ट करते हैं। Phloem transports food material usually from leaves to the other parts of the plant. Phloem का फंक्शन क्या है कि ये जो है फूड मटेरियल को ट्रांसपोर्ट करता है लीफ से other part of the plant. कहाँ से, लीफ से लेके अदर पार्ट्स के जो है प्लांट के अदर पार्ट्स तक, तो ये जो है ट्रांसपोर्ट करता है। तो यहाँ पे दो टर्म्स जो है आप समझ लीजिए, सोर्स से सिंक तक करता है, सोर्स से सिंक तक। सोर्स मतलब क्या है, सिंक मतलब क्या है, समझ लेते हैं एक बार। ज-, मान लीजिए ये है, यहाँ ये हो गया एस लिख दिया सोर्स, और ये हो गया सिंक, एस आई लिख दिया सिंक। तो इसका मतलब क्या है, सोर्स जहाँ पे फूड बना है, मान लीजिए जहाँ पे लीफ है, ये जहाँ यहाँ पे जो है फूड बना है, और जहाँ पे उसकी ज़रूरत है, ये नहीं कि वहाँ किसी भी प्लांट ऑर्गन तक जा सकता है, किसी भी मतलब जगह जा सकता है। ये जो है सोर्स, ये जो फूड प्रिपेयर्ड है इसे हम सोर्स कहेंगे, ये किसी भी जगह जा सकता है, जिसे हम कहेंगे स-, जो है सिंक, मतलब कहाँ भी जहाँ उसे भेजना, जहाँ उसकी ज़रूरत है फूड की, तो उसे हम कहेंगे सिंक। तो source to, source to sink. तो I hope आपको क्लियर हुआ होगा। तो हमने जो है टर्म्स पढ़ी, दो सोर्स एंड सिंक। तो आगे देखते हैं, phloem in angiosperms is composed of sieve tubes, elements, companion cells, phloem, paren, phloem parenchyma and phloem fibres. तो इसमें जो है हमने किसके टाइप देखे अभी, फ्लो-, फ्लोएम के किसके टाइप हैं, sieve tubes, sieve tube elements, companion cells, paren जो है आपका जो है phloem parenchyma and phloem fibres. इनमें से जो आपका जो जाइलम, जो हमने पैरेन्काइमा, जाइलम पैरेन्काइमा होता है, जो आपका जाइलम नहीं फ्लोएम, इनमें से जो आपका सीव ट्यूब, फ्लोएम पैरेन्काइमा और कंपेनियन सेल्स होते हैं वो सारे क्या होते हैं, लिविंग होते हैं, होते हैं। लेकिन जो आपका फ्लोएम फाइबर हमने अब ये लास्ट वाला देखा, ये आपका डेड होता है। तो बाकी तीन लिविंग और ये फ्लोएम फाइबर डेड। और उनमें क्या था, एक लिविंग था जाइलम पैरेन्काइमा और बाकी आधे डेड थे। तो इसको ज़रूर ध्यान रखिएगा, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अब हम जो है आगे देखते हैं जाइलम जो है फ्लोएम, हम एक बार मैं आपको बता देता हूँ जाइलम और फ्लोएम की जो है मैंने आपको ज-, जगह एक बार बता देता हूँ। तो आ-, आज आगे अच्छी तरह से हम, हम पढ़ेंगे भी। मान लीजिए कोई आपका जो है प्लांट है, उसको हमने जो है काटा, तो उसको हम आगे इस तरह से ऊपर की जो लेयर है उसको दिखेंगी, और ये इस ऐसे और ये ऐसे, यहाँ पे जो है कुछ सेल्स पाए जाएँगे, यहाँ पे, यहाँ पे, यहाँ पे इस जगह पे स्पेस पाया जाएगा, सेल्स पाए जाएंगे, इन्हें हम कहेंगे, इसे हम कहेंगे कॉर्टेक्स कहेंगे। और अन-, इसके अंदर अरेंजमेंट ऐसे जो है इनकी पाई जाएगी, जिसे हम क्या कहेंगे, जाइलम एंड फ्लोएम कहेंगे। जो आगे वाला हिस्सा होगा इसे हम जाइलम कहेंगे, और जो पीछे वाला होगा वो फ्लोएम कहेंगे हम उसे। I hope आपको क्लियर हुआ होगा। जो अंदर की तरफ है जाइलम और बाहर की तरफ है इसमें ऐसे ये वाला जाइलम और ये वाला फ्लोएम होगा। तो आगे देखते हैं, gymnosperms cell albuminous cells and sieve cells. मतलब क्या हुआ कि जो जिम्नोस्पर्म्स हैं उनमें क्या क्या नहीं पाया जाता, कि जो एल्ब्यूमिनस सेल्स उनमें पाए जाते हैं, किसकी जगह, जैसे कि जो एंजियोस्पर्म्स हैं उनमें क्या पाएंगे, कंपेनियन सेल्स तो जो है पाए जाते हैं, लेकिन इनमें जिम्नोस्पर्म में कंपेनियन सेल्स नहीं पाए जाएंगे, लेकिन उसकी जगह क्या पाए जाएंगे, एल्ब्यूमिनस सेल्स। और जो वैसे ही जिम्नोस्पर्म्स में जो है सीव सेल्स पाए जाएंगे, सीव प्लेट नहीं जो है पाई, नहीं पाए जाएंगे, सीव ट्यूब नहीं पाए जाएंगे, इनमें सीव सेल्स पाए जाएंगे। तो I hope आपको क्लियर होगा। They lack sieve tubes and companion cells, gymnosperms के पास नहीं होती है। इन प्लेस क्या होते हैं इनके पास, albuminous cells and sieve cells. I hope आपको डिफरेंस समझ आया होगा। आगे हम देखते हैं sieve tube elements and companion cells, इन्हें हम जो है सिस्टर सेल्स भी कहते हैं। अब क्यों कहते हैं तो देखते हैं आगे क्यों कहते हैं हम इनको sieve cells and sieve, sieve, आगे देखते हैं तो ये ऊपर चला गया था। तो sieve tube elements and companion cells, तो देखते हैं इसको अच्छी तरह से, इससे डायग्राम से अच्छी तरह से एक बार समझ लेते हैं इसको। तो सिस्टर सेल्स क्यों कहते हैं हम इनको, जैसे ये मैं आप, मैंने आपको यहाँ पे जो बनाया, जैसे ये सेल्स हो गए इनके बीच में, और यहाँ पे एक बनाया नीचे की तरफ, यहाँ पे सेल्स हो गए इनके बीच में ये सारे, ये क्या हो गया, सीव सेल्स हो गई हैं, सीव ट्यूब, ये जो है सीव ट्यूब हो गया पूरा। और इसके साइड में इसका साथी होता है, ये इसकी सिस्टर सेल्स होती है, मतलब आपस में जो है काम करती है। अब हमने देखा कि जो आपका सीव ट्यूब एलिमेंट है, ये सीव ट्यूब एलिमेंट हमने क्या देखा, ये होते तो जो है लिविंग है, लेकिन इनके पास जो है न्यूक्लियस जो है नहीं पाया जाता इनके पास। तो लिविंग जो है इनके पास नहीं पाया जाता, क्या नहीं पाया जाता, न्यूक्लियस नहीं पाया जाता। तो आप सोच रहे होंगे कि कैसे फंक्शन जो करेंगे फिर सी ट्यूब्स जो हो गए जो है कैसे फंक्शन करेंगे जब उनके पास न्यूक्लियस न्यूक्लियस ही नहीं जो है पाया जाता। तो आपस में वो क्या करते हैं, वो आपस में जो है न्यूक्लियस आपस में क्या था, जो कंपेनियन सेल उसको साथ ही है, जो कंपेनियन सेल्स आप या साइड में ऐसे जो है कंपेनियन सेल है उसके पास क्या होगा, न्यूक्लियस भी। तो यहाँ पे जो पीट पिट्स पिट फील्ड्स होती है, मतलब बीच में जो है स्पेस होता है, इनके आपस में जुड़े होते हैं और यहाँ पे बीच में स्पेस होता है, फिर एक और होता है। तो यहाँ से क्या होता है कि अंदर ये, ये जो है इसको भी कमांड देते रहते हैं, जो कंपेनियन सेल्स होते हैं ना, ये इसको कमांड देते हैं कि आपको हाँ भाई ये करना है, तुम्हें ये करना है, जो फंक्शन इनका आगे पढ़ेंगे, तो ये इसको कमांड देते हैं। इसलिए हम सिस्टर सेल्स कहते हैं, क्योंकि आपस में जो है ये मिलके काम करते हैं। ये से ये जो आपका कंपेनियन सेल हो गया, इसे कमांड देगा किसे, सीव, सीव ट्यूब सेल्स को, सीव ट्यूब को, सीव ट्यूब एलिमेंट को, और ये जो आगे फिर अपना फंक्शन परफॉर्म करेगा, जो सीव ट्यूब एलिमेंट आगे फंक्शन को परफॉर्म करेगा। और जब कंपेनियन सेल्स के पास जो है न्यूक्लियस होता है, इसे कमांड देता है, तो ये जो है इसकी हेल्प करता है, इसे कमांड देगा और ये इसकी फिर आगे जो खान जो इसका फंक्शन है वो करेगा फूड प्रिपेयर के लिए। तो I hope आपको क्लियर होगा। इसलिए हम जो इन दोनों को जो सिस्टर सेल्स कहते हैं, आपस में जो जुड़े होते, मतलब आपस में जो है काम करते हैं।
आगे देखते हैं एनसीईआरटी में जो लिखा हुआ है, sieve tube elements are also long, ये बड़े बड़े होते हैं, ट्यूब लाइक स्ट्रक्चर्स होते हैं, अरेंज लॉन्गिट्यूडनली होते हैं and are associated with companion cells, उनके साथ जो है एसोसिएटेड होते हैं, जुड़े होते हैं, आपस में काम करते हैं ये। Their end walls are perforated in sieve like manner to form sieve plates. अब इसमें क्या, क्या है कि इनकी जो एंड वॉल्स है, एंड की तरफ जो सेल वॉल्स है उनकी, वो जो परफोरेटिव होते हैं, मतलब उनमें क्या होते हैं, पिट्स होते हैं, छेद होते हैं, मतलब उनमें सीव लाइक मैनर में जो कि सीव प्लेट्स बना लेते हैं। मतलब क्या हुआ कि जो कई सारे सीव सेल्स जो हैं, सीव, सीव सेल्स आके आपस में मिलकर जो है सीव प्लेट्स बनाती हैं पूरी। A mature sieve element possesses a peripheral cytoplasm and a large vacuole but lacks a nucleus. जो मैच्योर सीव एलिमेंट है उसके पास क्या होगा, पेरिफेरल साइटोप्लाज्म भी होगा, उसके पास जो, जो साइटोप्लाज्म भी होगा सारी जगह, लेकिन और लार्ज वैक्यूल भी होगा, लेकिन उसके पास न्यूक्लियस नहीं होगा, इसलिए जो कंपेनियन सेल्स है उसके जो है साथी हैं। अब फंक्शन क्या है इसका सीव ट्यूब का, the function of sieve tubes are controlled by the nucleus of the companion cells. जो फंक्शन है सीव ट्यूब सेल्स का वो किससे कंट्रोल होता है, वो किसके सेल न्यूक्लियस से कंट्रोल होता है, कंपेनियन सेल्स के जो है न्यूक्लियस से कंट्रोल होता है। किस, कौन जो है सीव ट्यूब्स, सीव जो है सीव ट्यूब जो है कंपेनियन सेल्स जो जो इन्हें जो है सपोर्ट मतलब न्यूक्लियस जो है प्रोवाइड न्यूक्लियस के जो है कंट्रोल करता है जो है सीव ट्यूब्स इनका, तो इनका न्यूक्लियस जो है कंट्रोल करता है सीव ट्यूब्स का। आगे हम देखते हैं companion cells. The, the companion cells are specialised parenchymatous cells. कैसे होते हैं पैरेन्काइमेटस सेल्स? पैरेन्काइमेटस सेल्स होते हैं, पैरेन्काइमा के cells which are closely associated with the sieve tube elements, जो कि आपस में जो जुड़े होते हैं किसके साथ, सीव ट्यूब एलिमेंट्स के साथ होते हैं, आप पास में, पास में बिल्कुल। The sieve tube elements and companion cells are connected by pit fields present between their common longitudinal walls. अब मैंने आपको अभी भी बताया था पिट फील्ड्स क्या होता है, इनके बीच में जो जो पिट्स होते हैं, पिट फील्ड्स का लिया फिर पिट्स का लीजिए, तो ये सीव ट्यूब एलिमेंट हो गया, यहाँ पे जो कंपेनियन सेल्स हो गई, तो यहाँ से जो इसको कमांड देता है न्यूक्लियस और अपना ये फंक्शन परफॉर्म करता है, यही जो है खाना बनाता है, तो ये सारी चीज़ें के लिए इसका इसके हेल्प करता है companion cells. The sieve tube elements are pit field से कनेक्टेड है। The companion cells in maintaining the pressure gradient in sieve tubes. अब कंपेनियन सेल्स किसमें हेल्प करते हैं, प्रेशर ग्रेडियंट में। प्रेशर ग्रेडियंट मतलब क्या है कि जब प्रेशर बनता है, जब मतलब फूड जो सारा बना लेता है, जब आपका जो फूड सारा बना लेता है कौन, सीव ट्यूब्स में अच्छे तरह से खाना बन जाता है, सब कुछ प्रिपेयर हो जाता है, तो एक प्रेशर जो है क्रिएट करता है जो है किसमें कंप्लीट जब उसमें फूड जो है फिल हो जाता है सीव ट्यूब में, प्रेशर जो है क्रिएट करता है कौन, कंपेनियन सेल्स, जो कि आप जो है जहाँ पे उसका जो है ज़रूरत होगी खाने को वहाँ पे पहुँच जाएगा, सोर्स टू सिंक वहाँ पे जो है बन चुका है खाना, सोर्स टू सिंक जो है पहुँच पहुँच जाएगा जहाँ पे उसको ज़रूरत होगी। तो कंपेनियन सेल्स जो है प्रेशर ग्रेडियंट का भी जो हेल्प करता है। तो इसमें तो एक लाइन ही दी हुई है कि यहाँ पे हाँ, हाँ भाई सी जो है सोर्स से सिंक तक खाना पहुँच जाएगा, प्रेशर जो है क्रिएट करेगा। अब ये कैसे क्रिएट करेगा, क्या इसकी जो है फिजियोलॉजी है, तो आगे हम पूरे प्लांट फिजियोलॉजी में इस एक लाइन को हम पूरे एक पेज में पढ़ेंगे, आगे पूरी डिटेल में पढ़ेंगे इसको, पूरे एक डेढ़ पेज आपको दिया हुआ है, अच्छी तरह से डायग्राम के साथ हम इसको समझेंगे। तो आगे प्लांट फिजियोलॉजी है, इसमें सिर्फ एनाटॉमी के बारे में बात की है, किस तरह से अरेंजमेंट है उनका, कहाँ पे प्रेजेंट है, बिल्कुल फंक्शन थोड़े थोड़े फंक्शन के बताया, लेकिन फ-, लेकिन ये नहीं बताया कैसे वर्क करते हैं। तो इनमें फंक्शन और एनाटॉमी जो है बताई हुई है, एनाटॉमी बताई हुई है। तो आगे हम डिटेल में अच्छी तरह से पढ़ेंगे प्लांट फिजियोलॉजी में। आगे देखते हैं फ्लोएम पैरेन्काइमा की बात आ गई। आपको I hope समझ आया होगा, सीव ट्यूब एलिमेंट्स और कंपेनियन सेल्स होते हैं, आप में सिस्टर सेल्स होते हैं आपस में, जो कंपेनियन सेल अपना न्यूक्लियस के साथ शेयर करता है और जो सीव ट्यूब अपना फिर अपना फूड प्रिपेयर करता है, और जो है जो कंपेनियन सेल्स है वो उसके साथ है उसको जो है न्यूक्लियस तो शेयर करता है अपना, और साथ में क्या करता है प्रेशर जो है क्रिएट करता है, जिसकी वजह से जो सीव ट्यूब्स में जो अपना फूड बना हुआ है वो जो है उससे प्रेशर की वजह से जो है वहाँ पर चला जाता है, सोर्स टू सिंक जो है चला जाता है। आई होप आपको क्लियर होगा कौन से कौन से हमने पढ़े, sieve tube elements and companion cells. आगे हम देखते हैं फ्लोएम पैरेन्काइमा। ये जो है लिविंग जो है, जो फ्लोएम पैरेन्काइमा क्या होता है, लिविंग होता है। Phloem parenchyma is made up of elongated tapering cylindrical cells which have dense cytoplasm and nucleus. ये भी क्या होता है, इलोंगेटेड होता है, लंबा, और टेपरिंग सिलेंड्रिकल सेल्स होती हैं, बिल्कुल एंड पे जो सिलेंड्रिकल सेल्स होती हैं, which have dense proto cytoplasm and nucleus. Dense जो है इनका साइटोप्लाज्म एंड न्यूक्लियस होता है। The cell wall is made up of cellulose. किसकी बनी होती है, सेलुलोज की बनी होती है इनकी cell wall. And has pits, इनके पास भी पिट्स होते हैं जिसके थ्रू जो है ट्रांसपोर्टेशन होती है। Through which plasmodesmatal connection exit between the cell walls. Plasmodesmatal connection होता है जिसके थ्रू जो है आने जाने का जो है काम होता है। आगे और ज़्यादा डिटेल में हम सेल वॉल की बात करेंगे चैप्टर नंबर एट सेल वाले चैप्टर में, जब हम सेल वॉल पढ़ेंगे और ज़्यादा डिटेल में इसके बारे में बात करेंगे अच्छी तरह से प्लाज्मोडेस्मेटल कनेक्शन के बारे में। The phloem parenchyma stores food material and other substances like resins, latex and mucilage. ये जो फ्लोएम पैरेन्काइमा क्या करता है, फूड का जो है स्टोरेज करता है। किसका स्टोरेज, फूड का स्टोरेज करता है, फूड का स्टोरेज करता है। जैसे कि कुछ अदर सब्सटेंसेस का भी, जैसे रेजिन्स हो गए, लेटेक्स हो गया। लेटेक्स मतलब क्या है, कुछ मिल्की फ्लूइड हो गया, उसके स्टोरेज करता है। म्यूसिलेज मतलब कि थिक ग्लू सब्सटेंस होता है, म्यूसिलेज एक थिक जो है, थिक जो है ग्लू सब्सटेंस होता है, एक जो है मोटा सा ग्लू सब्सटेंस चिप चिप चिपक सा जाता है जो बिल्कुल। तो ये जो है इसका फंक्शन हो गया। Phloem parenchyma is absent in the most of the monocots. तो इंपॉर्टेंट पॉइंट है, जो मोनोकॉट्स होते हैं उनमें जो मोस्टली जो है ये एब्सेंट होता है। किन में, किन में एब्सेंट होता है, फ्लोएम पैरेन्काइमा मोनोकॉट्स में मेनली इनमें एब्सेंट होता है। बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट पॉइंट है, इसको हाईलाइट कीजिएगा और जरूर याद कीजिएगा। आगे हम देखते हैं फ्लोएम फाइबर्स के बारे में देखते हैं, जिन्हें हम बास्ट फाइबर्स भी कहते हैं। Phloem fibres are made up of sclerenchymatous cells. किसके बने होते हैं फ्लोएम, जो फ्लोएम फाइबर्स ये जो है ये भी किसके, ये किसके बने होते हैं, स्क्लेरेन्काइमेटस सेल्स, स्क्लेरेन्काइमा के जो सेल्स हैं। These are generally absent in the primary phloem but are found in secondary phloem. Important point है बहुत ज़्यादा। जो प्राइम, जो फ्लोएम फाइबर्स है वो किसमें एब्सेंट होते हैं, प्राइमरी फ्लोएम, जो सबसे पहले जो, जो पहले वाले फ्लोएम बनते हैं उनमें जो है ये एब्सेंट होता है। और जो सेकेंडरी फ्लोएम होता है वो इन, जो सेकेंडरी फ्लोएम हो गए, जो बाद वाले फ्लोएम हो गए बनेंगे, उनमें जो है प्रेजेंट होता है, उनमें जो है बनता है। These are much elongated, ये भी इलोंगेटेड होते हैं, अनब्रांच्ड होते हैं and pointed, pointed needle like apices. Apices मतलब धागे, मतलब इनसे जो है इनका, इनका जो है यूज़ भी है, इकोनॉमिक इंपॉर्टेंस भी है। हमारे पास जो है रस्सी बनाने में इनका काम हो जाता है। बहुत ज़्यादा पतली पतली इनकी निडल लाइक जो है एपिसेस जो है हो जाती है, मतलब धागे जैसे बिल्कुल पतले हो जाते हैं ये।
जिससे हम क्या करते हैं कि इनकी जो है इनसे हम जो है फाइबर्स जो है बन, इनसे फाइबर्स हम क्या बना लेते हैं, फाइबर्स हम कह सकते हैं, फाइबर्स बना लेते हैं, जूट हो गया, फ्लैक्स हो गया, हेम्प हो गया। आगे पढ़ते हैं, आगे लिखा भी हुआ है ये the cell wall of phloem fibres is quite thick. जो इनकी सेल वॉल होती है फ्लोएम फाइबर्स की बहुत ज़्यादा थिक होती है, मोटी होती है। एट मैच्योरिटी, मैच्योरिटी के दौरान जब मैच्योर हो जाते हैं, these fibres lose their protoplasm and become dead. ये जो जो आपने फाइबर्स जो है लूज कर देते हैं, अपना प्रोटोप्लाज्म लूज कर जाते हैं और ये डेड हो जाते हैं, मर जाते हैं, मतलब डेड हो जाते हैं ये। Phloem fibres of jute, flax and hemp are used commercially. तो इन्हें जो कॉमर्शियली जो हम यूज़ करते हैं, रस्सी हो गई, इनसे जो बनाने के लिए जो है यूज़ करते हैं, तो इसका इंपॉर्टेंट फंक्शन हो गया ये। The first formed primary phloem, इसी तरह हमने जैसे पीछे प्रोटोफ्लोएम एंड मेटाफ्लोएम, हमने पीछे क्या पढ़ा था, प्रोटोजाइलम एंड मेटाजाइलम, जो हमने पढ़ा था कि जो प्रोटोजाइलम होता है वो जो पहले बनता है, मेटाजाइलम बाद में बनता है, एंड डार्क और एग्जैक्ट कंडीशन में हमने पढ़ी थी। इसमें क्या होगा, इसमें जो है फ्लोएम आ जाएगा, उसमें जाइलम था। The first form primary phloem consist of narrow sieve tubes and is referred to as protoplasm, जो पहले बनता है जिसके पास जो है नैरो जो है सीव ट्यूब्स होते हैं। और later form phloem has bigger sieve tube, इसमें जो है बड़े जो है बाद में बनता है, जो बाद में बनता है फ्लोएम, और जो बड़े बड़े इसके पास सीव ट्यूब्स होते हैं, is referred to as metaphloem. उसे हम क्या कहेंगे, मेटाफ्लोएम कहेंगे। आई होप आपको क्लियर हुआ होगा प्रोटोफ्लोएम एंड मेटाफ्लोएम। इसी तरह हमने प्रोटोजाइलम भी पढ़ा था, मेटाजाइलम भी पढ़ा था, इसमें तो कोई प्रॉब्लम होगी नहीं, एंड डार्क एग्जैक्ट कंडीशन भी पढ़ी थी। तो इनको जो है ज़रूर याद रखिएगा। और कुछ इंपॉर्टेंट की पॉइंट्स बताए मैंने, जिन जिम्नोस्पर्म में एल्ब्यूमिनस सेल्स और सीव सेल्स होते हैं, जो आपके मोनोकॉट्स हो गए उनमें जो है फ्लोएम पैरेन्काइमा एब्सेंट होते हैं, तो इंपॉर्टेंट पॉइंट इनको ज़रूर याद कीजिएगा और हाईलाइट कीजिएगा। तो है हमने जो इसको जो है हमने अच्छी तरह से कंप्लीट कर लिया है जाइलम और फ्लोएम को अच्छी तरह से, जो कि हमने जो कि हमने अच्छी तरह से कंप्लीट कर लिया है कॉम्प्लेक्स टिश्यूज़ को। तो हम नेक्स्ट वीडियो में आगे हम स्टार्ट करेंगे टिश्यू सिस्टम। तो आ, एक बार देख लेते हैं हमने क्या पढ़ा। हमने फ्लोएम के बारे में पढ़ा जो कि वाटर में जो कि फूड का ट्रांसपोर्टेशन में हेल्प करता है, सोर्स टू सिंक। हमने इसके इसके अलग अलग टाइप्स पढ़े, sieve tube elements, companion cell, phloem parenchyma, जो कि क्या होते हैं सारे लिविंग, लेकिन जो फ्लोएम फाइबर्स होते हैं वो सारे डेड होते हैं। इसके बाद हमने पढ़ा इनके जो है सीव ट्यूब सेल्स और कंपेनियन सेल्स, सिस्टर सेल्स होती है। क्यों क्यों क्योंकि सीव ट्यूब के पास element, sieve tube, sieve tube elements के पास न्यूक्लियस नहीं होता, लेकिन कंपेनियन सेल्स के पास न्यूक्लियस होता है, जो कि उसके साथ शेयर करता है, उसे कमांड देता है कि जब उसमें खाना बन जाता है, फिर उसके बाद जो है प्रेशर ग्रेडियंट का भी, प्रेशर ग्रेडियंट जो है बनाता है कंपेनियन सेल्स। इसको ज़रा डिटेल में हम चैप्टर नंबर इलेवन में पढ़ेंगे। तो ये प्रेशर बनाता है जिसको सोर्स टू सिंक में जो है फूड चला जाता है। फिर फ्लोएम पैरेन्काइमा पढ़ा, फिर उसके बाद फ्लोएम फाइबर्स पढ़ा। पैरेन्काइमा, फ्लोएम पैरेन्काइमा में जो है स्टोर करने के लिए फूड मटेरियल को ये सब फंक्शन हमने पढ़ा। फ्लोएम फाइबर में जो है इनके लिए इनसे हम जो है रस्सियाँ बना सकते हैं, हेम्प हो गया, फ्लैक्स, जूट, ये सब बना सकते हैं। फिर प्रोटोजाइलम एंड मेटाजाइलम, प्रोटोफ्लोएम एंड मेटाफ्लोएम पढ़ा। जो पहले बनते हैं फ्लोएम उन्हें प्रोटोफ्लोएम, जिनमें कि सीव ट्यूब है नैरो होते हैं, छोटे होते हैं, और इनमें बिगर सीव ट्यूब होता है मेटाफ्लोएम में। आई होप आपको क्लियर होगा। सो, अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो वीडियो को लाइक भी कीजिएगा, मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिएगा और मुझे कमेंट करके बताइएगा आपको वीडियो कैसी लगी। नेक्स्ट वीडियो में आगे हम जो है स्टार्ट करेंगे इस चैप्टर को। तो थैंक, इस चैप्टर को आगे हम जो है स्टार्ट करेंगे टिश्यू सिस्टम। थैंक यू, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।